नमस्ते किसान साथियों किसान साथियों, RAJ PATEL PATIDAR Kisan YouTube channel पर आपका स्वागत है। किसान साथियों, अगर ऐसा कोहरा गिर रहा है तो चने में क्या करना चाहिए, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मेरा मनोबल और बढ़े और मैं और नई तकनीकी खेती के बारे में आपको बताता रहूँ। तो किसान साथियों, यहाँ देखिए डॉलर चने में अगर इस प्रकार से अगर कोहरा गिर रहा है और आपके चने में 20 से 25 परसेंट फ्लावरिंग चालू है और आपने अगर पानी दिया है, पानी चार पाँच दिन पहले दिया है और आज कोहरा गिर रहा है, तो आप उसमें ड्रिप एक घंटा करीब चला दीजिए ताकि पौधे में गर्मी आएगी और जो इस पे जो कोहरे की जो ओस गिर रही है वह ओस बूंद बूंद करके नीचे गिर जाए और आपके चने के जो फूल है, फ्लावरिंग है, वह जलने से बच जाए। तो ऐसे में आपको ड्रिप यहाँ पे चलाना है। तो अब बहुत सारे किसान भाई पूछ रहे थे कि ड्रिप से क्या फ़ायदे होते हैं, मतलब तो ड्रिप से मेन फ़ायदा यही है किसान साथियों कि आप पानी अगर ऐसी ठंड लग रही, ज़्यादा ठंड है या कोहरा गिर रहा है, तो ऐसे में अगर आप ड्रिप चला देते हैं तो यहाँ पे जो ओस टिकती है पौधे पे वह बूंद बूंद करके नीचे गिर जाएगी, यहाँ पे आपका बर्फ़ नहीं जमेगा। उससे क्या है कि पौधे जो फ्लावरिंग और जो फल है वह जलने से बच जाएंगे। तो यहाँ पे मेन फ़ायदा ड्रिप का यही होता है किसान साथियों। सबसे मेन फ़ायदा ड्रिप का यही है कि अगर आप पानी दे देते हैं तो पौधे में गर्मी आ जाती है, जिससे गर्मी और ज़्यादा से ज़्यादा पानी नीचे से खींचता है तो जो ऊपर की ओस ओस जो रहती है, ओस अगर कम गिरती है तो उससे ठंड से क्या है कि बर्फ़ जम जाता है। और यहाँ पे पानी देने वाले पौधे पे क्या है कि ज़्यादा ओस आती है तो वह क्या बूंद बूंद करके नीचे गिरती रहती है। ज़्यादा होने के कारण पानी ज़्यादा हो जाता है, उसके कारण बूंद बूंद करके पौधे से नीचे गिर जाता है, वह ओस जम नहीं पाती है। उससे क्या है कि फ्लावरिंग और फल जलने में नहीं आता है। तो इसी प्रकार सबसे मेन जो किसान भाई बोल रहे थे कि ड्रिप से क्या फ़ायदा, ड्रिप से यह फ़ायदे हैं। और किसान साथियों, जिस एक बार और बता देता हूँ, जिसके चने में फ्लावरिंग आ गए हैं और ये कोहरा गिर रहा है, वह ड्रिप आधा एक घंटा चला दे और अगर हो सके फ्लावरिंग की स्टेज पे है तो जीरो बावन चौंतीस भी साथ में चला दे, कोई दिक्कत नहीं है। जिसने नहीं दिया है वो, और जिसने दे दिए हैं जो फर्टिलाइज़र अभी, वह सिर्फ पानी चला दे ताकि इस पर जो ओस ज़्यादा से ज़्यादा चढ़े और बूंद बूंद करके नीचे गिरती रहे, ताकि आपके चने जलने में नहीं आएंगे। और किसान साथियों, सभी किसान भाइयों को नए वर्ष की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं और सबकी फसल अच्छी रहे, अच्छे दाम मिले, अच्छा उत्पादन मिले। जय जवान जय किसान।